सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी वर्कर्स का poshan tracker ऐप की एक और नई वीडियो में। तो बहनों, आज के इस वीडियो में हम दो महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम ही होगा कि poshan tracker ऐप में आंगनबाड़ी सेविका और आंगनबाड़ी सहायिका का profile update करना मैंडेटरी कर दिया गया है। विभाग के तरफ से भी आप लोगों को नोटिस मिला होगा। तो बहुत सी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं का यहाँ पे profile update कंप्लीट हो चुका है। अभी भी बहुत सी ऐसी आंगनबाड़ी सेविका बहनें हैं जिनका profile update कंप्लीट नहीं हुआ है, उनका और अपने सहायिका का profile update कंप्लीट नहीं कर पाई हैं। उनके साथ कुछ समस्याएं आ रही है जिस वजह से वो profile update कंप्लीट नहीं कर पा रही हैं। तो आज हम उन्हीं समस्याओं के बारे में बात करेंगे और उसका समाधान क्या है उसके बारे में बात करेंगे। जैसे कि poshan tracker ऐप में कुछ सेविका बहनों द्वारा profile update किया जा रहा है, बट यहाँ पे जो ग्रीन टिक का निशान है वो नहीं आ रहा है। हंड्रेड परसेंट तो सक्सेसफुल दिखा देता है कि आपका जो profile update है वो सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे सारा डिटेल्स भी सही सही भर दे रही हैं, फिर भी उनका यहाँ पे जो ग्रीन टिक है वो नहीं लग पा रहा है। तो इस समस्या का समाधान कैसे होगा, ठीक है। और दूसरा पॉइंट ये है कि बहुत सी आंगनबाड़ी सेविका बहनों द्वारा profile update करते समय कुछ गलतियाँ भी हुई है, जैसे कि उनका आधार नंबर गलत डल गया है, नाम गलत डल गया है, डेट ऑफ बर्थ गलत डल गया है। तो इस समस्या का समाधान क्या है और इसको कैसे ठीक करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको विस्तार से इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। तो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक जरूर देखिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे पहली समस्या की ओर बढ़ते हैं कि कारण क्या है कि आप लोगों का यहाँ पे जो ग्रीन टिक है वो नहीं लग पा रहा है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे जो एज फॉर आधार, यहाँ पे आप लोगों का जो आधार नंबर है वो भी डाल रही हैं, यहाँ पे नेम जो है वो भी आप लोग डाल दे रही हैं और जो डेट ऑफ बर्थ है वो भी आप लोग यहाँ पे डाल दे रही हैं। और चौथा जो पॉइंट है जेंडर, यानी कि आपको मेल फीमेल सेलेक्ट करना है, वो भी आप लोग सही सही डाल दे रही हैं, फिर भी आपका यहाँ पे ग्रीन टिक नहीं लग रहा है। तो देखिए आप लोगों को यहाँ पे घबराने की ज़रूरत नहीं है। poshan tracker ऐप में जब आप लोग एक बार यहाँ पे सारा सही सही डिटेल्स फिल कर दे रही हैं, उसके बाद भी आपको ग्रीन टिक नहीं लग रहा है तो आपको 24 से 48 घंटे का वेट कर लेना है। और जैसे कि आप लोगों को मैसेज में आ भी रहा होगा कि your profile update is successfully completed, please log in one hour after log in, यानी कि आप लोग जब poshan tracker ऐप पे ये सारा डिटेल्स फिल कर दे रहे हैं तो आप लोगों को कम से कम एक घंटा के बाद ही यहाँ पे poshan tracker ऐप को लॉगिन करना है। उसके बाद आप लोगों का हो सकता है कि यहाँ पे जो profile update है वहाँ पे ग्रीन टिक आ जाए। अगर नहीं भी आता है तो आप लोगों को घबराना नहीं है। poshan tracker ऐप में 24 से 48 घंटे का वेट कर लेना है, उसके बाद आपका यहाँ पे ग्रीन टिक का जो साइन है वो आ जाएगा।
और वैसे आप लोगों को मालूम ही होगा कि पिछले आ, कुछ महीनों पहले भी आप लोगों से poshan tracker ऐप में जो Anganwadi सेविका और सहायिका बहनें हैं उनका profile update करवाया जा रहा था। तो उस टाइम भी बहुत सी Anganwadi बहनों द्वारा profile update किया गया है और फिर से आप लोग यहाँ पे कर रहे होंगे तो आपका यहाँ पे ग्रीन टिक नहीं लग रहा होगा। तो आप लोगों को करना क्या है कि जो भी डाटा आप लोग यहाँ पे डाले हैं, जैसे कि आधार नंबर, नाम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर, तो उसको यहाँ पे फिर से सबको काट दीजिए। यहाँ पे सबको फिर से मिटा दीजिए, नाम, आधार और डेट ऑफ बर्थ सबको मिटा दीजिए अगर यहाँ पे आपका ग्रीन टिक नहीं हुआ है। और फिर से आप लोगों को यहाँ पे जो अपना आधार नंबर है, नाम है और जो डेट ऑफ बर्थ है, जो जेंडर है, वो आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है। और फिर आप लोग का कुछ टाइम बाद यहाँ पे जो है कि आपके poshan tracker ऐप में जो ग्रीन टिक का साइन है वो दिखने लगेगा, ठीक है। तो ये आपकी पहली समस्या इस प्रकार से हल हो सकती है। अगर इस प्रकार से भी नहीं हो रहा है तो आप लोगों को नेक्स्ट अपडेट का वेट कर लेना है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं दूसरे टॉपिक की ओर, दूसरी समस्या की ओर कि दूसरी समस्या क्या है। जैसे कि Anganwadi सेविका बहनों द्वारा क्या हुआ है कि जो सेविका बहन का प्रोफाइल है वहाँ पे सहायिका बहन का profile update कर दिया गया है, या फिर जो नाम है वो गलत नाम अपडेट हो चुका है और ग्रीन टिक लग चुका है। तो काफ़ी सारा कमेंट भी आ रहा है कि इसको हम लोग कैसे सही कर सकते हैं। तो देखिए, इसको सही करने का अभी poshan tracker ऐप में कोई उपाय नहीं है, आप लोगों को घबराना नहीं है, ठीक है। poshan tracker ऐप में फिर से कोई नया अपडेट आता है तो उसमें हो सकता है कि आप लोगों को यहाँ पे जो गलत एंट्री की है उसका सॉल्यूशन मिल जाए, जिसमें कि हो सकता है कि आप लोगों को एडिट करने का ऑप्शन आ जाए तो आप लोग वहाँ से एडिट कर सकते हैं। काफ़ी सारी बहनें घबराई हुई हैं कि हम लोग गलत एंट्री कर दिए हैं, ये होगा, क्या होगा, नहीं होगा, काफ़ी सारा ऐसे मैसेज आ रहा है। तो अभी आप लोगों को फ़िलहाल ज़्यादा घबराना नहीं है, आप लोगों ने जैसा अपडेट कर दिया है वैसा ही रहने दीजिए। नेक्स्ट अपडेट जैसे ही आएगा उसमें हो सकता है कि आप लोगों को ये समस्या का समाधान मिल जाए, ठीक है। यहाँ पे एक और कारण हो सकता है कि profile update करते टाइम ग्रीन साइन यहाँ पे नहीं आ रहा है, तो हो सकता है कि Anganwadi सेविका और सहायिका का जिसका भी आप लोग यहाँ पे profile update कर रहे हैं तो उन्होंने अपना आधार को अपडेट कराया होगा, जैसे कि नाम वगैरह आधार में अपडेट करा के चेंज किया जाता है किसी कारणवश। तो हो सकता है कि नए नए आधार कार्ड में जो नाम है वो आप लोगों ने यहाँ पे नहीं डाला होगा, नए आधार कार्ड पे जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप लोगों ने यहाँ पे नहीं डाला होगा, इस वजह से भी आप लोगों का यहाँ पे profile update नहीं हो रहा होगा। तो इसको भी आप लोग एक बार ज़रूर चेक कर लें, शायद ऐसा हो सकता है कि आप लोगों ने अपडेट कराया हो और आप लोगों को इसकी जानकारी नहीं हो, या फिर सहायिका का आप लोग profile update कर रहे हैं तो उन्होंने अपने आधार कार्ड को अपडेट कराया हो और आपको जानकारी नहीं हो, तो इस प्रकार की समस्या भी हो सकती है। तो एक बार आप लोग सहायिका से ज़रूर पूछ लें कि उनका जो आधार कार्ड है वो अपडेट किया गया है या नहीं किया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों को यहाँ पे poshan tracker में जो समस्याएं आ रही थी और इसका कारण क्या है, हमने आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दे दिया है। उम्मीद है आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा बहनों तक शेयर कीजिए और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी Anganwadi बहनों का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।